हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे हम व्यक्तिगत के जो सिद्धांत यानी कि पर्सनैलिटी की जो थ्योरी दी गई थी चार इंपॉर्टेंट, उसके बारे में हम बात कर रहे थे, जिसमें मैंने आपको पहला इंपॉर्टेंट करवा दिया था द्रव्य के आधार पर, जो कि चार सौ बीसी में हिपोक्रेट्स के द्वारा दिया गया था, और बाकी मैंने आपको बोला था हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। तो बाकी जो आपकी तीन विधि बची होती है, यानी कि दो जो तीन थ्योरी बची हुई है, उसके बारे में आज इंपॉर्टेंट बात करेंगे। ओके, तो इस वीडियो का आप एंड तक देखते रहेगा, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हो DK Gupta online videos for government exam. चलिए शुरू करते हैं। तो हमारा टॉपिक क्या है, तो व्यक्तित्व के सिद्धांत, मतलब theory_of_personality, जिसमें मैंने आपको चार थ्योरी बताई थी, द्रव्य के आधार पर, शारीरिक संरचना के आधार पर, मानसिक गुणों के आधार पर और आपके व्यक्तित्व का आधुनिक प्रकार, जिसमें से मैंने आपको पहला जो कि द्रव्य के आधार पर वो करवा दिया था। बाकी तीनों शारीरिक संरचना के आधार पर, मानसिक गुणों के आधार पर और व्यक्तिगत के आधुनिक प्रकार, वो हम आज पढ़ेंगे। ओके, तो आज की हमारी पहली विधि यानी कि दूसरी विधि कौन सी है, शारीरिक संरचना के आधार पर व्यक्तित्व को बांटा गया है। किसके द्वारा बांटा गया है, तो दो साइकोलॉजिस्ट के द्वारा बांटा गया था, क्रेशमस और शेल्डन के द्वारा। ओके, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा किस किस के द्वारा बांटा गया है, तो नाम को ध्यान रखिएगा, क्रेशमस और शेल्डन के द्वारा ये बांटा दिया है। दोनों ने अलग अलग प्रकार के अलग अलग नाम दिए थे, दोनों को समझाने की कोशिश करूंगा, दोनों को डिफ्रेंशिएट करने की कोशिश करूंगा। तो क्रेशमस के जो द्वारा दिया गया था वो बोला गया था कितने प्रकार के, चार प्रकार के। कौन कौन से, तो पहला उन्होंने बताया था पिकनिक टाइप, मतलब इस प्रकार के जो व्यक्ति होंगे ना, इस प्रकार के जिसमें प्रवृत्ति पाई जाएगी वो कैसे होंगे, तो इनका कद छोटा होता है, शरीर मोटा और गर्दन छोटी होती है, खाने पीने के शौकीन होते हैं और सोने के भी शौकीन होते हैं। तो अगर इन प्रकार के यानी कि जो बच्चे पिकनिक टाइप के होंगे उनकी गर्दन कैसी होगी, छोटी होगी, शरीर मोटा और गर्दन छोटी होगी, कद छोटा होगा और खाने पीने के क्या होंगे, शौकीन होंगे और सोने के भी साथ साथ में। और यहाँ से क्वेश्चन आपका पूछा, पूछा जा चुका था कि पिकनिक टाइप के बच्चे सामाजिक होते हैं या नहीं होते, तो ध्यान रखिएगा ये बच्चे जो सामाजिक पूर्ण रूप से होते हैं, समाज के साथ तालमेल बिठाकर कार्य करने का पूर्ण उनमें हक होता है और पूर्ण रूप से वो करते भी हैं। ओके, तो ध्यान रखिएगा इन टाइप के अगर बच्चों की आपकी जो विशेषता होती है वो कैसे होते हैं, पिकनिक टाइप के होते हैं। इसी को शेल्डन ने क्या कहा था, एंडोमॉर्फी यानी कि स्थूलकाय कहा था। ओके, तो ध्यान रखिएगा आपका बस नाम चेंज कर दिया है, क्रिसमस के द्वारा पिकनिक टाइप कहा था और शेल्डन के द्वारा इसी को ही एंडोमॉर्फी कहा गया था। बस नाम को ध्यान रखिएगा कि किसने क्या कहा था। ओके, फिर दूसरा क्रेशमस ने क्या कहा था, एस्थेनिक टाइप। अब ये क्या होता है, तो ये बिल्कुल पिकनिक टाइप के उल्टा होता है। जैसे कि इन व्यक्तियों के कद लंबा होगा, दुबला होगा, पतला होगा, चिड़चिड़ा स्वभाव के होते हैं और ये कैसे होते हैं, सामाजिक नहीं होते। जैसे कि पहले वाले जो सामाजिक होते थे ये सामाजिक नहीं होते थे। सारी चीजें देख रहे हो कैसे आपके, कद इनका लंबा है, शरीर दुबला पतला है, चिड़चिड़े स्वभाव के होते हैं, जल्दी हर चीज को क्या लेते हैं, गुस्सा आ जाता है इनको, और कैसे होते हैं, सामाजिक नहीं होते हैं। इसी को ही शेल्डन ने क्या कहा था, एक्टोमॉर्फी कहा था। ओके, बस नाम चेंज करके उन्होंने क्या दिया था इसको, एक्टोमॉर्फी।
तीसरा बताया था आपका एथलिक टाइप। अब ये एथलिक टाइप के क्या होते हैं, तो इन प्रकार के बच्चों में औसत कद, शरीर कैसा होता है, स्वस्थ होता है, रोग से रहित होते हैं, ये किसी भी परिस्थिति में अपने आप को समायोजित कर लेते हैं और सामाजिक प्रतिष्ठा इनको अधिक मिलती है। क्यों? क्योंकि इनका जो आपका परिस्थिति होती है, कैसी भी चाहे परिस्थिति हो, नेगेटिव पॉजिटिव, उसमें अपने आप को ही क्या कर लेते हैं, समायोजित कर लेते हैं, उसी के अंदर ढाल कर अपने आप को परिवर्तन लाकर उस चीज़ के अनुसार कार्य को करने की कोशिश करते हैं। इसलिए इनको जो सामाजिक प्रतिष्ठा होती है वो अधिक मिलती है। और शरीर में भी कैसे होते हैं, ये औसत कद होता है, शरीर स्वस्थ होता है, रोग से रहित होते हैं, हर चीज में ये बेस्ट होते हैं। क्या कहा था इसको? एथलीट प्रकार यानी कि टाइप कहा गया था। इसी को ही शेल्डन ने क्या कहा था? मेसोमॉर्फी कहा था। ओके, नाम को ध्यान रखिएगा, बाकी विशेषताएं सारी की सारी यही थी। और चौथा बताया था क्रेस्मस के द्वारा आपका डायप्लास्टिक प्रकार, मतलब डायप्लास्टिक टाइप्स। इसमें क्या होता है, तो इस व्यक्ति में या इन प्रकार के व्यक्तियों में एक से अधिक प्रकार की विशेषताएं पाई जाती है। मतलब ये बच्चे जो होंगे वो एथनिक टाइप और या एथलिक टाइप दोनों के हो सकते हैं, या पिकनिक टाइप या एथलिक टाइप दोनों के हो सकते हैं। मतलब इन प्रकार के जो बच्चे होते हैं उनमें एक से ज़्यादा विशेषताएं पाई जाती हैं व्यक्तियों के अंदर, उसको क्या कहा जाएगा, डायप्लास्टिक टाइप कहा जाएगा। इसी कोई शेल्डर ने नहीं दिए थे, शेल्डर के द्वारा केवल तीन ही दिए गए थे, ध्यान रखिएगा। क्रिसमस के द्वारा चार दिए गए थे और शेल्डन के द्वारा केवल तीन दिए गए थे। ओके, लेकिन इसको भी कुछ समय बाद थोड़ा सा आपका आलोचना की गई। आलोचना करने के बाद फिर और, फिर एक और आपका क्या निकाला गया, पर्सनैलिटी का एक और भाग निकाला गया, जिसको क्या कहा गया, उसको कहा गया मानसिक गुणों के आधार पर व्यक्तित्व को बांटने की कोशिश करी थी। किसने करी थी? तो वो युंग ने करी थी। किसने? जुंग ने करी थी। इंपॉर्टेंट नाम है, ध्यान रखिएगा। पूछ लिया जाता है कि अंतर्मुखी और बाहरीमुखी किसके द्वारा दिया गया है, तो जुंग के द्वारा दिया गया है। तो युंग ने ही अपने इसके अनुसार उसको कितने भागों में बांटा था, तो दो प्रकार में बांटा था। किस किस में? पहला अंतर्मुखी में और दूसरा बाहरीमुखी में। इन दोनों में बांटने की कोशिश करी थी युंग के द्वारा। ओके, अब ये अंतर्मुखी क्या है और बाहरीमुखी क्या है, चलिए समझाने की कोशिश करता हूं मैं आपको। तो देखो, अंतर्मुखी वे व्यक्ति होते हैं जो एकांत में रहते हैं, लोगों से मिलना जुलना पसंद नहीं करते और पुराने विचार के, पुराने ख्याल के होते हैं। ये व्यक्ति ऐसे होंगे जो अपने आप में रहेंगे, दूसरों से मिलना जुलना पसंद नहीं करते, पुराने विचार में होते हैं, नए विचारों को ये अपने सही से उसमें समायोजित नहीं हो पाते हैं। देखा होगा आपने, कई व्यक्ति, कई पुराने जमाने के लोग होते हैं, पुराने विचारधारा पर टिके रहते हैं, नई विचारधारा को वो क्या कर लेते हैं, संभाल या फिर उसमें एडजस्ट नहीं कर पाते हैं, तो उसको क्या कहा जाता है, अंतर्मुखी कही जाता है। वहीं पर ही बाह्यमुखी क्या होते हैं, उसके बिल्कुल विपरीत होते हैं, मतलब ये लोगों से मिलना जुलना पसंद करते हैं, सामाजिक होते हैं, नए विचार वाले होते हैं, यानी कि लोगों से मिलना जुलना भी पसंद करेंगे, सामाजिक यानी कि अपने साथ समाज को लेकर तालमेल बिठाकर कार्य करते हैं और जो नए नए विचार होते हैं उसको भी ये मानने लगते हैं या उसको अपनाते हैं, तो उसको क्या कहा जाता है, बाह्यमुखी कहा जाता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा, अंतर्मुखी और बाह्यमुखी ये दो प्रकार के व्यक्ति बताए गए थे। लेकिन कुछ समय बाद एक और टाइप का व्यक्ति का बताया गया था, और क्या रखा था उसका? तो तीसरा प्रकार बताया गया जिसको उभयमुखी बोला गया, यानी कि कैसे अंतर्मुखी बाह्यमुखी के साथ साथ में कुछ समय बाद एक और निकाला गया जिसका क्या नाम रखा गया, उभयमुखी। अब ये उभयमुखी वाले व्यक्ति कौन होते थे? तो ध्यान रखिएगा इसमें अंतर्मुखी और बाहरीमुखी दोनों प्रकार की विशेषताएं पाई जाती थी। फॉर एग्जाम्पल आपने देखा होगा कई जो पुराने जमाने के लोग होंगे अपनी बेटियों को पढ़ने के लिए बाहर शहर में भेजते हैं, तो वो क्या कर रहे हैं, वो नई सोच को अपना रहे हैं कि बेटियों को भी पढ़ना चाहिए। लेकिन वहीं पर ही अदर कास्ट से जब मैरिज करने की बात आ जाती है तो वहां पर वो क्या कर जाते हैं, नकार, अपने आप को मना कर देते हैं, नकार देते हैं कि नहीं, नहीं करवाएंगे। क्यों? पर वहां पर किस प्रकार की सोच होगी उनकी, अंतर्मुखी और बाहरीमुखी, मतलब पढ़ने के लिए भेज सक रहे हैं वो आपकी नई सोच है, लेकिन वो इंटरकास्ट मैरिज नहीं करवा रहे तो क्या है, उनकी पुरानी सोच है। तो अंतर्मुखी और बाहरीमुखी दोनों प्रकार की विशेषताएं इन व्यक्तियों में पाई जाती हैं, उसी को क्या कहा जाता है, उभयमुखी कहा जाता है। ओके, फिर कुछ समय बाद इसका एक और पर्सनैलिटी का भाग में विभाजित करने की कोशिश करी गई जिसका नाम रखा गया व्यक्तित्व का आधुनिक प्रकार, मतलब न्यू रखा गया, आधुनिक प्रकार रखा गया। किसके द्वारा निजात किया गया था? तो ये फ्रेडमैन और रोजमैन थे साइकोलॉजिस्ट, उनके द्वारा ये दिया गया था। कितने प्रकार बताए थे? तो दो प्रकार के बताए गए थे इनके द्वारा। कौन कौन से? तो पहला इन्होंने बताया था ए प्रकार का व्यक्तित्व। तो ए प्रकार का व्यक्तित्व क्या, ध्यान रखिएगा नाम इन्होंने यही दिया था, ए प्रकार के व्यक्तित्व। और ये व्यक्ति जो होते थे वो किस प्रकार के होते थे? तो ये व्यक्ति उच्च अभिप्रेरित होते थे, यानी कि हाई मोटिवेटिव होते थे। किसी को इनको काम करने के लिए, कुछ करने के लिए बोला नहीं जाता था, उच्च अभिप्रेरित होते थे। इनके पास समय बहुत कम और काम बहुत ज़्यादा होता था। यह जल्दी में होते थे और काम के बोझ के तले दबे होते थे। तो देख सकते हो ये जो बच्चे होते हैं, जो व्यक्ति होते हैं, वो उच्च अभिप्रेरित होते हैं और इनके पास जो टाइम होता है वो कम होता है और काम होता जो होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। इसलिए ये हमेशा कैसे होते हैं, जल्दी में होते हैं और काम के तले बोझ के नीचे दबे रहते हैं। इस प्रकार के व्यक्ति को क्या कहा जाता है, ए प्रकार का व्यक्तित्व वाले व्यक्ति कहा जाता है। और आपसे अगर पूछा जाए कि इनको कौन सा रोग होने का ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस होता है, तो ध्यान रखिएगा इन्हें हृदय रोग और रक्तचाप यानी कि हार्ट अटैक और बीपी की बीमारी होने का सबसे ज़्यादा खतरा बना रहता है। डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि ए टाइप के व्यक्तित्व में किस प्रकार की बीमारी होने का या किस प्रकार के रोग होने का सबसे ज़्यादा खतरा बना रहता है, तो हृदय रोग यानी कि हार्ट अटैक का और रक्तचाप यानी कि बीपी का खतरा बना रहता है इनको होने का। ओके, और दूसरा टाइप बताया था बी प्रकार का व्यक्तित्व यानी कि बी टाइप की पर्सनैलिटी। इसमें क्या होता था, तो इस प्रकार के व्यक्ति जो होते थे वो ए प्रकार के बिल्कुल विपरीत पाए जाते थे। मतलब हमेशा ये क्या कहते थे, इनके पास समय बहुत ज़्यादा होता था, काम कम होता था। हमेशा क्या करते थे, ये सारे काम को आराम से लेते थे, जल्दबाजी में नहीं होते थे, मौज मस्ती में फुल रहते थे। तो उसको क्या कहते थे, बी प्रकार का व्यक्तित्व कहते थे। और अगर आपसे पूछा जाए कि इनको किस प्रकार की बीमारी होती है, तो यहाँ पर इनका कोई भी बीमारी शो नहीं कर रखी है। आपको भी पता है कोई व्यक्ति अगर खुश मिजाज होगा तो बीमारी होने के उसके कम से कम चांसेस होते हैं। तो यहाँ पर बीमारी किसी के द्वारा या कोई सी भी नहीं बताई गई थी। ओके, फिर कुछ समय बाद मॉरिस आए, एक मॉरिस साइकोलॉजिस्ट थे, उन्होंने एक और प्रकार बताया जिसका नाम रखा सी प्रकार का व्यक्तित्व का वर्णन किया उन्होंने। तो ध्यान रखिएगा, फ्रेडमैन एंड रोसमैन ने केवल दो ही बताए थे, एक ए प्रकार का और दूसरा बी प्रकार का। तीसरा जो बताया गया था वो मॉरिस के द्वारा बताया गया था। इन्होंने क्या कहा था, तो यह व्यक्ति संयोगी होते हैं, मतलब साथ में लेकर सहायता लेते देते कार्य को करवाते हैं, करते हैं। धैर्यवान होते हैं, यानी कि सारी चीज को धैर्यपूर्वक आसानी से आराम से सुन समझ कर कार्य को करने की कोशिश करते हैं। कम बोलते हैं, ध्यान रखिएगा यहाँ पर आपके अकेले नहीं रहते हैं, लेकिन ये ज़रूरत से ज़्यादा नहीं बोलते और ज़रूरत से कम नहीं बोलते, जितनी ज़रूरत होती है उतना ही बोलते हैं, कम बोलते हैं। और इन्हें आपसे पूछा जाए किस प्रकार की बीमारी होने का खतरा होता है, तो ये कैंसर की होने का इनका सबसे ज़्यादा खतरा होता है इन पर, इन प्रकार के व्यक्ति को। ओके, तो ध्यान रखिएगा सी टाइप का प्रकार किसने दिया था, मॉरिस ने। और इसमें जो व्यक्ति होता है वो किस बीमारी से ग्रसित होने का सबसे ज़्यादा खतरा होता है, तो कैंसर से होने का खतरा इसको सबसे ज़्यादा होता है। ओके, और बाद में कुछ समय बाद फिर एक और पर्सनैलिटी दी गई जिसका नाम रखा डी टाइप। ओके, तो टोटल कितने होगी आपकी, चार प्रकार की। ए बी दी थी फ्राइडमैन ने, तीसरी दी थी आपकी मॉरिस ने, और फिर बाद में डी टाइप की पर्सनैलिटी निकाला गया जो कि इसमें जोड़ा गया। इस प्रकार के व्यक्ति क्या होते थे, तो यह व्यक्ति आवास से ग्रसित होते थे। अभी आवास क्या है, तो ध्यान रखिएगा इसको हिंदी में आवास कहते हैं और इंग्लिश में इसको डिप्रेशन कहते हैं। आप डिप्रेशन समझ गए होंगे क्या होता है। और रुचि का अभाव होता था इनमें, मतलब किसी भी काम को करने के प्रति, किसी भी काम के प्रति इनमें कोई रुचि नहीं रहती थी। हमेशा ये क्या करते थे, नकारात्मक व्यवहार सामने प्रस्तुत करते थे, हमेशा किसी चीज के डिप्रेशन में गुम रहते थे। हर चीज का इनमें क्या होता था, इंटरेस्ट की कमी रहती थी। अगर इस प्रकार का व्यक्ति है तो क्या कहलाएगा वो आपका डी टाइप की पर्सनैलिटी का व्यक्ति कहलाएगा। ओके, तो ये चार इंपॉर्टेंट थ्योरी थी आपकी पर्सनैलिटी की, जो कि मैंने आपको चारों की चारों कंप्लीट करवा दी है। ओके, तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो नीचे जाके वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। अगर आपके मन में वीडियो के रिलेटेड कोई भी जानकारी या कोई भी डाउट हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखिएगा, मैं आपका रिप्लाई जरूर करूंगा। ओके, तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपने इस चैनल को अब तक Subscribe नहीं कर रखा तो जल्दी से Subscribe कर लीजिए और उसके साथ में जो बेल आइकन होगा उसको भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।